Hello friends, welcome to Knowledge Circle. दोस्तों, यूपी police jail warden और फायरमैन का अभी अभी फ़र्स्ट शिफ्ट का एग्ज़ाम संपन्न हुआ है, तो हम लोग सॉल्व करते हैं पूरे पेपर को। सबसे पहला क्वेश्चन है, भारत में लोसुंग या लोसांग त्यौहार ज़्यादातर हर साल दिसंबर में मनाया जाता है, तो राज्य का नाम पूछा था, तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, सॉरी दोस्तों ऑप्शन नंबर बी, सिक्किम में लोसुंग और लोसांग त्यौहार मनाया जाता है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा राजस्व विभाग का उच्चतर पदाधिकारी है? तो ऑप्शन नंबर ए राजस्व सचिव। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कुतुबुद्दीन ऐबक किस राजवंश का संस्थापक था? तो कुतुबुद्दीन ऐबक गुलाम वंश का संस्थापक था। ऑप्शन नंबर सी एकदम सही हो जाएगा। इतिहासकारों के अनुसार निम्नलिखित में से किसे दिल्ली का पहला सुल्तान माना गया है? तो दिल्ली का जो पहला सुल्तान माना जाता है उसका नाम है कुतुबुद्दीन ऐबक। दोस्तों अगला प्रश्न है, इथोपिया की मुद्रा क्या है? जो इथोपिया की मुद्रा है वह ऑप्शन नंबर डी बिर्र। अगला प्रश्न है, अगस्त 2020 में शौर्य चक्र पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया था? तो करंट से क्वेश्चन था, ऑप्शन नंबर बी एकदम सही हो जाएगा, मेजर अमन सिंह। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से पुलिस की रैंक को निचले से उच्च क्रम में व्यवस्थित करना है, तो इसका जो सही ऑप्शन हो जाएगा option number B head constable, inspector, सहायक उप पुलिस अधीक्षक और पुलिस उप महानिरीक्षक। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस वर्ष में भारतीय आईटी अधिनियम 2000 में प्रमुख प्रमुख संशोधन किया गया? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी 2008 में इसका संशोधन किया गया था। भारत में नोटबंद नोटबंदी कब हुई? अक्सर लोगों को यह क्वेश्चन सही होगा, तो इसका जो सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए 8 नवंबर 2016 को विमुद्रीकरण हुआ था। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस देश ने सबसे पहले जीएसटी लागू किया था? तो ऑप्शन नंबर डी फ्रांस लिखा है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा फ्रांस ने सबसे पहले जीएसटी को लागू किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 1913-14 में हुए टाना भक्त आंदोलन के नेता कौन थे? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी जतरा भक्त, जो कि टाना भक्त आंदोलन के नेता थे। अगला प्रश्न पॉलिटी से यहाँ पर दिया गया है, मानव तस्करी और जबरन श्रम पर रोक का उल्लेख भारतीय संविधान के मौलिक अधिकारों के किस श्रेणी में किया गया है? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए शोषण के विरुद्ध अधिकार में ये चीज़ मेंशन है। अगला प्रश्न है, जून 2020 में भारत और चीन के बीच सीमा संघर्ष के बाद राष्ट्रीय सुरक्षा और गोपनीयता की चिंताओं को हवाला देते हुए भारत सरकार द्वारा कितने चीनी ऐप्स को प्रतिबंध किया गया था? तो आप लोग इसका सही आंसर जानते होंगे ऑप्शन नंबर सी उनसठ, जिसमें कि टिकटॉक भी शामिल था। अगला प्रश्न है, अर्जेंटीना की राजधानी इनमें से कौन सी है? तो अर्जेंटीना की जो राजधानी है ऑप्शन नंबर ए में लिखी है, तो ऑप्शन नंबर सही हो जाएगा ए। अगला प्रश्न है, वायुमंडलीय सापेक्ष आर्द्रता को मापने के लिए उपयोग किया जाने वाला उपकरण कौन सा है? आप लोगों ने इस क्वेश्चन को पढ़ा होगा, तो हाई हाइड्रोमीटर इसका सही आंसर हो जाएगा। फ्रेंड्स, अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन भारत के प्रथम सर्वोच्च वीरता पुरस्कार परमवीर चक्र से सम्मानित थे? जो सही आंसर हो जाएगा option number A, major Somnath Sharma. अगला प्रश्न है, भारत ने निम्नलिखित में से किस देश के साथ भूमि सीमा या एक समझौता किया जो 2015 के अनुसमर्थन पुष्टि या इंस्ट्रूमेंट्स ऑफ रेटिफिकेशन के आदान प्रदान के बाद लागू हुआ? तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, बांग्लादेश। अगला प्रश्न है, प्रसिद्ध पुस्तक द कैलकाटा क्रोमोसोम निम्नलिखित में से किस लेखक द्वारा लिखा गया है? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, अमिताभ घोष। अगला प्रश्न है, उत्तर प्रदेश के नौटंकी, रासलीला, कजरी, छोरा, छपेली और जैता निम्नलिखित में से किससे संबंधित हैं? तो ये सारे हैं कि सारे लोक नृत्य हैं। ऑप्शन नंबर ए एकदम से सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, जनवरी 2020 में आशुगंज और अखौरा के बीच 50 किलोमीटर लंबी सड़क को चार चार लेन के राजमार्ग में बदलने के लिए निम्नलिखित में से किस देश ने भारत के साथ एक समझौते पर हस्ताक्षर किए? तो इसका सही आंसर होगा बांग्लादेश। अगला प्रश्न है, भारत में कितने केंद्रीय गुप्तचर प्रशिक्षण विद्यालय हैं? तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, पाँच केंद्रीय गुप्तचर प्रशिक्षण विद्यालय हैं इंडिया में इस समय में। अगला प्रश्न है, मानवाधिकार उच्चायुक्त कार्यालय में 2006 के दौरान निम्नलिखित में से किस निकाय ने मानव मानवाधिकार आयोग की जगह ली? तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, मानवाधिकार परिषद ने। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी भारतीय भाषा संविधान की आठवीं अनुसूची में उल्लिखित आधिकारिक भाषाओं में से नहीं है? तो ऑप्शन नंबर ए फारसी इसमें सम्मिलित नहीं है। अगला प्रश्न अगला प्रश्न है, नोटबंदी से पहले अर्थव्यवस्था में पाँच सौ रुपये के नोट की संख्या कितनी थी? तो सही आंसर हो जाएगा सोलह हजार एक सौ छियानवे मिलियन। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन से देश संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद के स्थायी सदस्य हैं? तो ऑप्शन नंबर डी जिसमें लिखा गया संयुक्त राज्य, रूस, यूके, फ्रांस और चीन। सही आंसर डी ऑप्शन हो जाएगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कथनों को पढ़ें और विकल्प चुनें। तो दोस्तों इस क्वेश्चन का जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यहाँ पर ये वाला भी सही और ये वाला भी सही है और इसलिए सही ऑप्शन हो जाएगा ए। फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन है, बोबली वीणा कर्नाटक शास्त्रीय संगीत में इस्तेमाल किया जाने वाला एक वृहद खिंचाव वाला धंतु वाद्ययंत्र है। दोस्तों यह गलत है। और अगला है, बोबली वीणा को आमतौर पर एकड़ा वीणा के रूप में जाना जाता है क्योंकि वे लकड़ी के एक टुकड़े से बना। जी दोस्तों बिल्कुल लकड़ी के टुकड़े से बनाए जाते हैं, इसलिए ऑप्शन नंबर सी एकदम से सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित विकल्पों में से भारत और चीन के बीच प्रभावी सीमा यानी भारत और चीन को कौन सी सीमा बांटती है? सरल क्वेश्चन, मैकमोहन रेखा इसका सही आंसर हो जाएगा। केंद्रीय पुलिस प्रशिक्षण अकादमी में निम्नलिखित में से किसे श्रेणी के अधिकारियों को बुनियादी प्रशिक्षण मिलता है? तो ऑप्शन नंबर ए एकदम से सही हो जाएगा, ए ग्रेड के अधिकारियों को सी ए पी टी में प्रशिक्षण दिया जाता है। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान के राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत की अवधारणा निम्नलिखित में से किस संविधान से ली गई है? तो आयरलैंड के संविधान से नीति निर्देशक सिद्धांत की अवधारणा ली गई है। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से मध्य प्रदेश में स्थित यूनेस्को की विश्व धरोहर स्थलों में से नहीं है? तो हम्पी का स्मारक सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसकी खेती भारत में जायद फसल के रूप में की जाती है? तो दोस्तों जायद की फसल में तरबूज, ककड़ी, खीरा इस प्रकार की खेती होती है, इसलिए सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी तरबूज। अगला प्रश्न है, मानवाधिकार परिषद निम्नलिखित में से किस वर्ष में गठित किया गया था? तो ऑप्शन नंबर सी एकदम से सही हो जाएगा, 2006 में मानवाधिकार परिषद गठित किया गया था। अगला प्रश्न है, मानवाधिकार संधि निकायों के स्वतंत्र विशेषज्ञों का कार्यकाल कितने वर्षों तक होता है? ऑप्शन नंबर सी एकदम सही हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी 3 वर्ष। दोस्तों अगर आप लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो जल्दी सब्सक्राइब कर लीजिए। अगला प्रश्न है यूपी स्पेशल से, मार्च 2020 में उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा जारी आंकड़ों के अनुसार उत्तर प्रदेश के निम्नलिखित में से किस जिले ने जीडीपी में अधिकतम योगदान दिया? तो नोएडा ऐसा जो शहर था इसी ने सबसे ज़्यादा उत्तर प्रदेश में जीडीपी में योगदान दिया। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस दिन को राष्ट्रीय एकता दिवस के रूप में मनाते हैं? तो दोस्तों राष्ट्रीय एकता दिवस के रूप में 31 अक्टूबर को मनाते हैं। अगला प्रश्न है, नीलगिरी खापली भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान द्वारा जारी निम्नलिखित फसलों में से किसकी एक उच्च उपज मान, किस्म मानी जाती है? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी गेहूं। दोस्तों इसी के साथ आज का वीडियो यहीं समाप्त होता है। मिलते हैं ऐसे ही किसी अगले वीडियो में, तक, तब तक के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन को जरूर दबाइए। Thanks for watching this video.